निपुन हार्याना मिशन के तहट सरकारी स्कूलों में ग्रेड थी यानि कि तीसरी कक्षाओं तक बच्चों को शिक्षा दी जा रही है इस मिशन के तहट स्कूलों के रंग रूप को बदला जा रहा है हाई टेक किया जा रहा है स्कूलों में प्राइवेट स्कूल की तरह सरक प्राइमरी स्कूल में बच्चों को शिक्षा मिले प्राइवेट स्कूल के स्तर की शिक्षा मिले इस तरह व्यवस्ता यहां की गई और इस वक्त सिर्शा की मीरपोर कलोनी में बने एक प्राइमरी स्कूल में मैं हूँ और यहां पर इस वक्त हम आपको कक्षा दिखाते हैं कि यहां पर थर्ड क्लास है और यह तीसरी क्लास इस वक्त चल रही है निपोन हर्याना मिशन की तहत प्रदेश भर में तीसरी कक्षा तक के बच्चों को रोचक और नई-णई एक्टिविटीज के जरिये बुनियादी भाशा और अंक गणित सिखाया जा रहा है उनकी नीव मजबूत की जा रही है निपोन हर्याना मिशन के तहत स्कूलों का इंटीरियर इस तरह से डिजाइन किया गया है कि बच्चे फेमिलियर फील करें, हर एक्टिविटी में पाटिसिपेट करें और खेल-खेल में सीखें मैं एक आर्मी रिटायर्मेंट हूँ और मेरी वाइफ नरस है उसके बावजूद भी प्राइबेट स्कूलों को छोड़के मैं इस सरकारी स्कूल से बहुत ही संतुष्ट हूँ दमक दमक आता आती, दमक दमक चाता आती, जब पानी में आता आती, बर बर सुनू आता है, कितने केले खाता आती है, तुने ही पताता है पहले इंग्लिस नी सिखाई जाती थी है, अब इंग्लिस भी सिखाई जाती है बहुत अच्छे से मेरी बेटी को भी सिखाया जाती है उसको अभी सिखाया जाती है अभी से पाड़े बगएरा भी उसको अभी से शुरू करवा दिये गए निपोन हर्याना मिशन की तहत प्रदेश भर में धाई हजार से जादा स्कूल चल रही है जहां बच्चों को बुनियादी शिक्षा में निपोन बनाया जा रहा है मिशन की अंतरगत बच्चे किस तरह से अच्छी शिक्षा हासिल कर सके इसकी तस्वीर हमने आपको ग्राउंड जीरो से दिखाई है सिर्शा की मीरपूर कॉनोनी से मैंने को जसू जा सूर्य समाचार